Hello students, welcome back to teaching booth. तो बेटा लास्ट क्लास में हमने अपना Mathematical Induction समझा कि भैया Mathematical Induction क्या होता है, कैसे वो वर्क करता है और उसके पीछे का पूरा लॉजिक, पूरा फाउंडेशन हमने समझा, ठीक। तो इस क्लास में हम अपने कवर करने वाले हैं Exercise 4.1, ठीक। तो बेटा Exercise 4.1 मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि इसमें टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं कुछ, ठीक है ना, जैसे कि types of questions, equal addition, one upon addition, multiplication, divisibility, inequality, ठीक। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इक्वल एडिशन वाले क्वेश्चंस अपने कवर करेंगे। तो बेटा Exercise 4.1 का पहला क्वेश्चन ये रहा। इसमें अगर अभी prove the following by using the principle of mathematical induction for all n belongs to natural number, ठीक। आपको मैंने लास्ट क्लास में समझाया था कि भाई Mathematical Induction जो अप्लाई होता है वो क्या होता है बेटा, सिर्फ और सिर्फ नेचुरल नंबर्स के ऊपर ही अप्लाई होता है, ये फ्रैक्शंस के ऊपर, डेसिमल्स के ऊपर अप्लाई नहीं होता, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सभी नेचुरल नंबर्स पे इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट को देखना है भैया ये फॉल्स है कि ट्रू है by using mathematical induction, clear, ठीक है जी। तो बेटा मैंने आपको तीन स्टेप इसमें समझाए थे, तीन स्टेप समझाए थे, आप बताओगे तीन स्टेप याद है आपको? नहीं सर, कुछ भी याद नहीं है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक। तो सॉल्यूशन बेटा हम यहाँ पे अपना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या कहा था, सबसे पहले मैंने आपको ये कहा था कि आपको क्या करना है, इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट को करना है, लेट करना है। सबसे पहले तो आपको ये काम करना है, ठीक है जी। यहाँ पे लेट कर लेते हैं इसको, हमने यहाँ पे पी एन क्या हुआ, से लेट कर लिया, ठीक। वन प्लस थ्री प्लस थ्री का स्क्वायर, ठीक है बेटा। इस तरीके से पूरा आपको पहले एज इट इज इसको लिख देना है, ठीक, ठीक है सर, एज इट इज इसको हम इस तरीके से लिख देंगे। ये हुआ, तो ये क्या, ये तो हमने लेट किया। और पहला स्टेप बताओ बेटा मुझे, सबसे पहला स्टेप बताओ, स्टेप वन क्या था? स्टेप वन की बेटा अगर मैं बात करूं तो स्टेप वन क्या था, आपको स्टेप वन में मैंने क्या समझाया था? स्टेप वन में मैंने ये समझाया था कि इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट को चेक कर लो n is equal to one पे, क्या ये वैलिड है कि नहीं है, ये था। तो स्टेप वन में क्या था, check for, check for n is equal to one, ठीक, ये था हमारा। अब फटाफट देखते हैं क्या है बेटा, p यहाँ पे वन आ गया, ठीक। अब इस वन का बेटा मतलब क्या हुआ, इस वन का मतलब हुआ इस सीरीज का जो ये सीरीज है इसका जो फर्स्ट, ये फर्स्ट इसकी टर्म आ रही है, फर्स्ट नंबर आ रहा है इसका, वो यहाँ पे आप लिख दो, ठीक, ठीक है जी, यहाँ पे लिख दिया। L H S equal to R H S हमें प्रूव करना है। अब बेटा एन मैंने वन माना, अब क्या करो यहाँ पे इसको बेटा पुट कर दो, यहाँ पे एन को, एन की वैल्यू को पुट कर दो वन, ठीक है जी, मेरे पास यहाँ पे ये आ गया। तो बेटा यहाँ पे क्या आ गया, तीन में से एक माइनस करोगे दो, दो से दो कटेगा तो वन इक्वल टू वन आ गया। इसको मैं लिख सकता हूँ बेटा यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे मेरा वन इज इक्वल टू वन आ गया, ठीक। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि क्या आ गया मेरा बेटा, L H S, L H S equal to R H S, ठीक, हाँ जी सर, ये हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ hence P X P N is true, P N is true for n is equal to one, ठीक है ना। तो वहाँ यहाँ पे हमारा पहला स्टेप तो बेटा हो गया, ठीक, पहला स्टेप क्लियर, ठीक है जी, पहला स्टेप क्लियर। अब हम बात करते हैं स्टेप सेकंड की। स्टेप सेकंड बेटा बताओ मैंने आपको क्या बताया था, स्टेप सेकंड बताओ बेटा क्या था। यहाँ पे हम ले लेते हैं कोई दूसरा पेन, ठीक। स्टेप सेकंड बेटा, स्टेप सेकंड बताओ। स्टेप सेकंड में हमने क्या किया था, एज्यूम, एज्यूम किया था, एज्यूम दैट क्या था बेटा, P N is true for n is equal to k। क्या समझाया था बेटा मैंने आपको, ये क्या है कि कोई भी एक नेचुरल नंबर है। आपको क्या समझाता, छोटी सी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। आपने कहा था सर इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट को हम एक लाख तक चेक कर लेते हैं, एक लाख नंबर तक चेक कर लेते हैं कि भैया वहां तक वो वैलिड है कि नहीं। अगर वहां तक ये वैलिड है सभी नंबर्स पे ट्रू, इट मीन्स ये इन्फिनिटी तक वैलिड है, यही था, ठीक है ना। तो ये एक लाख जो था, जो आप कह रहे थे भैया हमने एक लाख तक चेक कर लिया, तो मैंने आपको समझाया था वो क्या है बेटा, यहाँ पे वो उस के को रिफ्लेक्ट कर रहा, तो ये के कुछ भी हो सकता है, कोई भी नेचुरल नंबर, जहां तक आप कह रहे हो कि सर हमने वो तो चेक कर लिया, वहां तक तो ट्रू है, ठीक। तो के मैंने आपको वो नंबर आपको बताया था, ठीक, ठीक है जी। अब आपको क्या करना है, जहां जहां पे बेटा आपको यहाँ पे एन दिख रहा है वहां वहां पे आप के पुट कर दो, बस। सेकंड स्टेप में हमारा यही है, ठीक। तो पी के क्या क्या बेटा, वन थ्री प्लस थ्री का स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से बेटा लिख दो बस, यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना। अब थ्री एन माइनस वन है बेटा, यहाँ पे अगर के माइनस वन लिख दो, ठीक। और यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, थ्री के माइनस वन, वहाँ में टू। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं सर, यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं। अब बात करते हैं बेटा, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अपने थर्ड स्टेप की, स्टेप नंबर थर्ड, ठीक, स्टेप नंबर थर्ड। मैंने आपसे क्या कहा था, स्टेप नंबर जो थर्ड है हमारा वही बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या करना है, अब आपने कहा भैया वन लाख तक हमने चेक कर लिया, उसके बाद अब मेरा क्वेश्चन आपसे क्या था कि जस्ट हो सकता है उसके बाद वाली टर्म, जस्ट उसके बाद वाली टर्म क्या हो बेटा, वहां पे हो सकता है मैथमेटिकल स्टेटमेंट फेल हो जाए। तो मैंने क्या कहा था, उससे जस्ट बाद वाली टर्म पे भी एक बार चेक कर लो, उस पर भी बाद वाली टर्म पे चेक कर लो, अगर वो ट्रू निकली इट मीन्स ये इन्फिनिटी तक हमारा चेक हो गया। क्योंकि बेटा के क्या था, के कुछ भी हो सकता है, अभी एक लाख दस करोड़ सौ करोड़ कुछ भी हो सकता है, क्लियर, ठीक है जी। ये साथ साथ आपकी बेटा रिवीजन चल रही है, ठीक है ना। तो पहले क्वेश्चन में हम रिवाइज कर रहे हैं, उसके बाद हम धड़ाधड़ फटाफट क्वेश्चन करेंगे अपने। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, यहाँ पे now now we will prove, now we will prove that P N is क्या बेटा, P N is true P n is true for n is equal to k plus one. अब हम ये प्रूव करेंगे, ठीक है। चलो बेटा प्रूव करते हैं। तो यहाँ पे आपको करना क्या है बेसिकली, जहां जहां बेटा आपने यहाँ पे एन लेट किया हुआ था वहां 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 पे क्या करना है, जहां जहां पे एन था वहां पर वहां वहां पे आप क्या करो के प्लस वन लिखते चले जाओ बस, ठीक है, ठीक है जी। अब आ जाओ पी के प्लस वन यहाँ पे लिख दिया, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक। वन प्लस थ्री प्लस थ्री का स्क्वायर, ठीक, ठीक है जी। अब यहाँ पे बेटा आप के माइनस वन, यहाँ पे के प्लस वन लिखोगे तो आपके पास सिर्फ थ्री की पावर के ही बचेगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा three k plus one minus one by में टू। यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर, यहाँ तक एकदम क्लियर, कोई कंफ्यूजन नहीं। अब हमें क्या करना है, मैंने आपको कहा था कि भाई यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको एक पॉइंट मैंने डिस्कस किया था कि भाई मेरे पास क्या है, यहाँ पे मेरे पास नंबर आ गया थ्री के, थ्री के से जस्ट पहले वाला, जस्ट पहले वाला नंबर कौन सा होगा भैया, इसके ऊपर वाला ही तो होगा, क्योंकि उसके बाद वाले की तो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं। जस्ट उससे पहले वाला नंबर क्या होगा, अगर यहाँ पे थ्री के है तो इससे पहले वाला क्या होगा, थ्री के माइनस वन ही तो होगा। क्लियर हुआ ना, थ्री के माइनस वन ही तो होगा। हाँ जी। तो बेटा इस पहले क्वेश्चन में मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, उसके बाद बेटा मैं इतनी मेहनत नहीं करूँगा। थ्री के माइनस वन, ठीक है ना, ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है। थ्री के माइनस वन प्लस आ गया बेटा यहाँ पे three k equal to three k plus one minus one by में टू। यहाँ तक कोई दिक्कत सर? यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं। एक चीज़ मैंने आपको समझाई थी, मैंने आपको क्या समझाया था बेटा, अब हमारे पास ये आ गया, ठीक है। अगर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक की सीरीज चेक करो, यहाँ से लेकर यहाँ तक की सीरीज चेक करो, आपको पता चलेगा कि भाई ये तो हमारे सेकंड स्टेप के बराबर, ये सेकंड स्टेप में जो सीरीज आ रही है बेटा यही है, ये और ये सेम है, हाँ सेम है। तो बेटा ये हमने एज्यूम किया था कि भाई ये ट्रू है, तो बेटा ये जो सीरीज है इसकी जगह पे मैं ये वाली साइड लिख सकता हूँ, इक्वल है ना दोनों, हमने प्रूव किया था कि भाई ये ट्रू है, ये हम लिख सकते हैं। हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे क्या हो, मैंने इसको लिख दिया थ्री के माइनस वन बाय में टू, ठीक। यहाँ तक कोई डाउट सर? यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं, ठीक। तो अब क्या करें इसको प्लस वन हमने यहाँ पे बेटा इसको लिख दिया। अब हमारे पास क्या बचा यहाँ पे, हमारे पास यहाँ पे बचा three k equal to three k plus one minus one by में टू, क्लियर। अब हमें क्या करना है, अब बेटा यहाँ आ जाओ, अब हमें करना है यहाँ पे, हम क्या कर रहे हैं, सोल्विंग एल एच एस, ठीक। अब यहाँ से आप सिर्फ और सिर्फ एल एच एस वाली साइड बेटा सोल्व कर दो, सोल्विंग एल एच एस, ठीक। यहाँ से ले लो, क्या आ जाएगा, three k minus one, three k minus one by में टू अब यहाँ पे आ जाएगा प्लस थ्री के। यहाँ तक बेटा कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं सर, यहाँ तक कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं, ठीक। आ, यहाँ पे हमें इसको प्रूव करना है। अब आप एक काम करो, ठीक है ना, इसका एलसीएम ले लो, ठीक है सर, हम इसका एलसीएम ले लेते हैं थ्री के माइनस वन। इसको ध्यान रखना बेटा ये ऊपर नहीं है, इसको यहाँ पे एक काम करते हैं थ्री के, यहाँ पे आप कभी कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है ना, थ्री के माइनस वन बाय में टू प्लस थ्री के, ठीक। अब क्या करना है बेटा, इसका एलसीएम ले लो। अब मैं यहाँ पे ना, अब मैंने इसका एलसीएम लिया, मैंने लिखा भैया थ्री के माइनस वन, बेटा एलसीएम ले लो, यहाँ पे क्या आ गया सिक्स के बाय में टू, बेटा ठीक है। क्या मैंने एलसीएम ठीक लिया, जल्दी बताओ, क्या मैंने एलसीएम ठीक लिया? बेटा यहाँ मैंने एक मिस्टेक कर दी जो आप बेटा एग्जाम में कर सकते हो, बड़े ध्यान से आपको देखना है। यहाँ पे बेटा मैंने क्या किया, एक मिस्टेक कर दी, सिक्स के लिख दिया। बेटा जब भी इसका आप एलसीएम लोगे तो ऊपर के एक वेरिएबल अटैच है, आप इससे इसको मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, सिक्स के इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते। तो आपको कैसे लिखना पड़ेगा बेटा, आपको कैसे लिखना पड़ेगा इस केस में, इस केस में आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे, बात अगर करें रेड पेन से बेटा मैं लिखता हूँ यहाँ पे टू मल्टीप्लाई थ्री के बाय में क्या आएगा बेटा टू, ये आएगा, ठीक। तो ये आपको नोट करना है, इसमें आपको गलती नहीं करनी है। तो आपके पास क्या आया बेटा, बस क्वेश्चन बस हो गया। अब आप एक काम करो, के वाले बेटा एक साइड ले लो, टू मल्टीप्लाई थ्री के माइनस वन बाय में टू, ठीक। थ्री के कॉमन ले लो, ठीक है सर, थ्री के कॉमन ले लेते हैं। तो आपके पास बेटा क्या बचा, वन प्लस टू माइनस वन आ गया, ठीक है जी, यहाँ पे ये रिजल्ट आपके पास आ गया। अब आप मुझे बताओ, अब आपके पास थ्री के आया, मल्टीप्लाई थ्री माइनस वन बाय में टू, मुझे एक चीज़ बताओ, इसको आप क्या लिख सकते हो? इसको अगर मैं लिखने की बात करूं तो बेटा आप इसको थ्री के मल्टीप्लाई थ्री, तो बेटा इसको के प्लस वन लिख सकते हैं। हाँ सर, इसको बिल्कुल के प्लस वन लिखते हैं, इतने तो हमें बेसिक रूल आते ही हैं। तो बेटा क्या है, तो आपको प्रूव क्या करना था, आर एच एस में क्या था बेटा, थ्री की पावर के प्लस वन, उसके बाद माइनस वन बाय में टू, सेम मैच कर गया, L H S equal to R H S आ गया। हाँ जी sir, L H S equal to R H S हमारे पास यहाँ पे आ गया, ठीक। तो बेटा पहले क्वेश्चन में हमने कितना टाइम दे दिया, ठीक। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया एल एच एस, क्या आ गया बेटा, L H S equal to R H S, ठीक। और यहाँ पे आप क्या लिखना है, दस, यहाँ पे आप लिखोगे इस तरीके से, दस P K plus one is true, P K one, इसको इस तरीके से पी के ठीक, P K plus one is true, क्या L H S equal to R H S आ गया, बट इसकी कंडीशन क्या है, when ever, when ever क्या बेटा P K is true, whenever P K is true, ठीक है ना। आपने, आपने जो के हम मान रहे हैं वहां तक आपने चेक कर लिया, वहां तक क्या बिल्कुल ट्रू है। अब समझ में आ रहा है, लॉजिक समझ में आ रहा है जो हमने समझे थे, हाँ जी सर समझ में आ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे, ठीक है, hence by principle of mathematical induction, hence by principle of mathematical induction क्या लिख सकते हैं, P N is true, P N is true for all natural numbers. हमने सभी नेचुरल, हमने कहा था भैया तीन स्टेप अगर सेटिस्फाई हो गए it means वो क्या है, इन्फिनिटी तक सभी नेचुरल नंबर्स तक क्या है बेटा वो वैलिड है, ठीक है। Hence P N is true for all natural numbers, all natural numbers. यहां तक बेटा क्लियर, ठीक है बेटा। इसको नोट करो, फिर अपना हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, इसमें बेटा कुछ नहीं है, ठीक। इसमें कह रहा है भाई by principle of mathematical induction, ठीक है, आपको प्रूव करना है इस स्टेटमेंट को, मैथमेटिकल स्टेटमेंट की भैया सभी नेचुरल नंबर्स के लिए वैलिड है कि नहीं है, ठीक। तो क्या करेंगे, क्या करेंगे बेटा, इसको पहले सबसे पहले बेटा दो पेजेस में इस तरीके से हम इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है सर, ठीक है, डिवाइड कर लिया। अब सॉल्यूशन बेटा इसका स्टार्ट करो आप। तो सबसे पहले बेटा मैंने आपको क्या कहा है, इसको इस स्टेटमेंट जो दी गई इसको क्या करना है, हमें लेट करना है, ठीक, लेट करना है। अब स्पीड बेटा थोड़ी तेज रखेंगे हम, लेट, ठीक है ना, पी एन, इसको बस हमने इस तरीके से लेट कर लिया, ठीक, ठीक है सर। तो करना क्या, बस इस तरीके से बेटा बस कॉपी कर दो और कुछ भी नहीं करना, ठीक। एन प्लस वन बाय में टू, ठीक है बेटा, ये आ गया। यहाँ पे क्या किया, लेट किया। अब फर्स्ट स्टेप बता, फर्स्ट स्टेप जल्दी बताओ बेटा, फर्स्ट स्टेप क्या था। स्टेप फर्स्ट की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो स्टेप फर्स्ट में बेटा क्या था, क्या करना है, चेक करना है n is equal to one के ऊपर, check, check for n is equal to one, ठीक है ना। क्या n is equal to one पे स्टेटमेंट हमारी वैलिड है कि नहीं, ये हमें चेक करना है, ठीक, ठीक है जी। तो इस सीरीज की बेटा जो फर्स्ट टर्म दिख रही है आपको, वो आप यहाँ पे उतार दो, ठीक है जी। और हमने n क्या माना, वन माना, ठीक है। हमें L H S equal to R H S prove करना है, तो बेटा यहाँ पे पुट कर दो, यहाँ पे n की जगह पे वन पुट कर दो, क्या आ गया बेटा वन, वन प्लस वन, ठीक, टू, बेटा ये आ गया आपके पास ये रिजल्ट, ठीक। अगर आप जब इसको सोल्व करोगे तो बेटा आपके पास क्या आ जाएगा, वन इज इक्वल टू, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास आ जाएगा टू, टू से टू कट जाएगा, ठीक है ना, टू से टू कट जाएगा, यहाँ पे करके दिखाया था बेटा, ठीक, इसकी पावर टू, ठीक है, ये कट जाएगा तो आपके पास क्या आएगा, one is equal to one prove हो जाएगा। जी sir one equal to one prove हमारे यहाँ पे हो गया। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, L H S, L H S equal to R H S, ठीक। यहाँ पे हम लिखेंगे hence L H S equal to R H S हो गया, hence P N is true, P N is true for N is equal to one पे क्या बेटा ट्रू है, ठीक। सेकंड स्टेप बताओ, सेकंड स्टेप में क्या करना था, एज्यूम करना था, ठीक है। सेकंड स्टेप पे हमें करना है एज्यूम, स्टेप सेकंड की अब हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हमें करना है एज्यूम पी एन इज क्या बेटा true for N is equal to K, ठीक है ना। ये हमने क्या किया बेटा, एज्यूम किया। तो करना क्या है, जहां पे एन लिखा है बेटा वहां पे के लिख दो। अब आपके पास क्या है, पी के, ठीक, क्या आ रहा है इस तरीके से बेटा इसको कॉपी करते चले जाओ, ठीक, ठीक है जी। यहाँ पे क्या बेटा एन है, यहाँ पे क्या लिख देना बेटा, के लिख देना, ठीक है, ठीक। और यहाँ पे क्या करो, के बस के लिख दो, जहाँ जहाँ पे एन है, के प्लस वन बाद में टू, ठीक बेटा। सेकंड स्टेप भी हो गया। अब हम बात कर लेते हैं बेटा थर्ड स्टेप की। थर्ड स्टेप में बताओ क्या करना है, स्टेप थर्ड में क्या करना है। स्टेप थर्ड की अगर मैं बात करूं बेटा यहाँ पे, ठीक है, स्टेप थर्ड की, तो स्टेप थर्ड में क्या था, अब हम n के लिए हमने अज्यूम कर लिया ट्रू है, अब n प्लस वन के लिए, n प्लस वन के लिए भैया चेक कर लो, n प्लस वन के लिए यहाँ पे चेक कर लो कि भाई वो प्रूव है कि नहीं। अगर वो n प्लस वन के लिए भी यहाँ पे ट्रू निकला, इट मीन्स ये सभी नेचुरल नंबर्स के लिए हमारी मैथमेटिकल स्टेटमेंट वैलिड है, ठीक। Now, now we will prove, now we will prove that Pn is क्या बेटा true for, Pn is true for n is equal to k plus one, ठीक है ना, n is equal to k plus one, ये हम प्रूव करेंगे, ठीक, ठीक है जी। अब आपको क्या करना है यहाँ पे, जहां जहां पे बेटा n था वहां वहां पे k प्लस वन लिख दो, बस ये आपको सबसे पहले यही करना है, ठीक है सर। तो यहाँ पे हमने क्या किया बेटा, k प्लस वन इस तरीके से यहाँ पे लिख दिया, ठीक, ठीक है जी। इस तरीके से बेटा लिखते चले जाओ। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम चेक कर रहे हैं k प्लस वन के लिए। जब हम k प्लस वन के लिए चेक कर रहे हैं तो बेटा इस सीरीज में k भी आएगा, इसमें मैं एक स्टेप बेटा आपका कम कर रहा हूँ, ठीक। यहाँ पे मैं कह रहा हूँ भैया k प्लस वन से जस्ट पहले वाली टर्म क्या होगी, k होगी, ठीक है ना, k होगी। तो यहाँ पे अगर क्या है बेटा, के की पावर थ्री प्लस के की पावर बेटा थ्री आ गया, ठीक, प्लस इसके बाद क्या आ जाएगा, इसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, इसके बाद आ जाएगा के प्लस वन, ठीक, के प्लस वन। यहाँ पे मैंने क्या किया, एक स्टेप आपका कम कर दिया, और यहाँ पे बेटा क्या आ जाएगा, के प्लस वन आ जाएगा। यहाँ पे के प्लस वन दिया गया हमें, तो के प्लस क्या हो जाएगा बेटा, टू हो जाएगा बाय में टू, क्लियर, ठीक है जी। ये हमारे पास यहाँ पे आ गया। अब आपने क्या करना है बेटा, अब आपने क्या करना है, अगर आप ये वाली यहाँ से लेकर यहाँ तक की सीरीज देखो तो ये ऑलरेडी हमने एज्यूम कर रखी है कि बेटा ये ट्रू है, L H S equal to R H S हमने खुद मान रखा है कि क्या है, ये ट्रू है, ठीक। तो यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख लें, हाँ जी सर बिल्कुल इसको लिख सकते हैं। तो एक काम करो बेटा, इसको यहाँ पे लिख दो के प्लस वन, ठीक, क्या बेटा इसकी पावर है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अब हमें करना क्या है, बस बेटा पहले इसको लिख दो पहले पूरा, ठीक। और यहाँ पे आ गया हमारे पास के प्लस वन की पावर बेटा क्या आ गई यहाँ पे थ्री आ गई, ठीक। यहाँ तक कोई डाउट सर, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं। K plus one K plus two by में टू, ठीक है, ये मेरे पास यहाँ पे आ गया। अब क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे आप एक काम करो, यहाँ पे लिखो भाई सॉल्विंग। हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सोल्व कर रहे हैं अब यहाँ पे L H S side, solving L H S, ठीक, एल एच एस सोल्व कर लेते हैं, यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं बेटा इसका, ठीक, ठीक है जी। तो हमारे पास क्या क्या रिजल्ट आ रहा था, यहाँ पे रिजल्ट आ रहा था हमारे पास यहाँ पे के, के प्लस वन, ठीक, बाय में टू, ये था, ठीक है जी। और एक रिजल्ट और क्या था बेटा, के प्लस वन, ठीक, ये थ्री आ रहा है। अब एक काम करो, इसका एलसीएम ले लो बेटा, अगर आप इसका एलसीएम ले लोगे तो आपके पास क्या बचेगा, अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो के प्लस वन, ठीक, ये आ गया टू, सॉरी एक काम करते हैं, एक काम करते हैं बेटा, इसको नहीं यहीं करते हैं, यहाँ पे स्पेस कम पड़ेगा, ठीक। सबसे पहले एक काम करो, इसको खोल लो, किस तरीके से, के स्क्वायर, ठीक, के प्लस वन का स्क्वायर, बाय में क्या आ जाएगा बेटा, फोर आ जाएगा, हाँ जी, प्लस के प्लस वन, यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक, ठीक है जी। अब एक काम करो, अब इसको, अब एलसीएम लो, क्या आएगा, K square K plus one square, क्या आएगा बेटा, फोर के प्लस वन, ठीक। यहाँ तक बेटा कोई भी दिक्कत परेशानी, यहाँ तक नहीं सर, यहाँ तक कोई नहीं। अब एक काम करो, यहाँ पे के प्लस वन की पावर टू कॉमन ले लो, ठीक है सर, के प्लस वन की पावर टू, बेटा एक काम करते हैं कॉमन ले लेते हैं। तो मेरे पास बेटा यहाँ पे क्या बचा, के स्क्वायर, ठीक है, प्लस क्या बचेगा बेटा यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरे पास बचेगा फोर के प्लस फोर, ये बचा, हाँ जी सर ये हमारे पास यहाँ पे बचा, ठीक, ठीक है जी। अब एक काम करते हैं हम, एक काम करो बेटा इसका फैक्टर कर लो, क्या आएगा आपके पास, के प्लस वन स्क्वायर करते हो तो बेटा क्या आएगा यहाँ पे, k square plus two k plus क्या आएगा, टू के, टू टू जा फोर, ठीक है ना, ओके, ठीक है सर बिल्कुल ठीक। तो बेटा मेरे पास यहाँ पे ये आ गया। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद क्या करना है, के प्लस वन की पावर टू, ठीक। अब बेटा यहाँ पे क्या करो, अब यहाँ पे के कॉमन ले लो तो क्या आ जाएगा मेरे पास, के प्लस टू आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे टू कॉमन ले लो, यहाँ पे टू कॉमन लो तो यहाँ पे भी क्या आ गया बेटा, के प्लस टू आ गया, हाँ जी सर के प्लस टू आ गया, ठीक, बाय में फोर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। तो बेटा यहाँ से लोगे तो k plus k plus two, यहाँ से एक लिख के आपको बता देते हैं, आप कहीं बेटा कंफ्यूज ना हो जाओ, ठीक। तो क्या आ गया आपके पास, एक तो आ गया के प्लस टू और दूसरा भी क्या आ गया बेटा के प्लस टू, ठीक, ठीक है जी। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा नीचे लिखते हैं यार, इस तो नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा ये क्या हो गया, ठीक, ठीक है जी। यहाँ पे इसको उड़ा दो, थोड़ा इसको नीचे लिखो यहाँ, ठीक। के प्लस वन की पावर बेटा टू, तो यहाँ पे आ गया बेटा के प्लस टू, ठीक है जी, और ये भी आ गया बेटा के प्लस टू, ठीक, डिवाइडेड बाय क्या आ गया बेटा यहाँ पे फोर आ गया। यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर। तो बेटा k plus two, k plus two को मैं यहाँ पे स्क्वायर लगा सकता हूँ एक स्टेप कम करने के लिए, क्योंकि बेटा जगह नहीं है यहाँ पे, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख सकता हूँ, हाँ जी सर, यहाँ पे हम इसको ये लिख सकते हैं। अब आप मुझे बताओ, अब मैं यहाँ पे k प्लस वन क्या बेटा स्क्वायर है? हाँ जी सर स्क्वायर है, ठीक है ना। k प्लस टू भी स्क्वायर है, हाँ जी सर k प्लस टू भी स्क्वायर है। और अगर मैं यहाँ पे टू ले लूँ तो बेटा टू भी स्क्वायर है, हाँ जी सर टू की पावर भी टू है, तो बेटा इसको मैं पूरे को लिख सकता हूँ कि पावर टू लिख सकते हैं। अगर मैं इसको खोलूंगा तो बेटा यही तो आएगा, यहाँ तक क्लियर। तो बेटा मुझे चाहिए क्या था, एक बार चेक कर लो, k plus one k plus two by में टू, ठीक है ना। इसका क्या होगा बेटा, स्क्वायर आ गया, और यहाँ पे भी क्या होगा बेटा, स्क्वायर आ गया। यहाँ तक पूरा सॉल्यूशन समझ में आया? हाँ सर बिल्कुल समझ में आया। तो यहाँ पे मैं एंड में क्या लिख सकता हूँ, एंड में हम लिख सकते हैं यहाँ पे एल एच एस, क्या आ गया बेटा, L H S equal to R H S, ठीक। अब यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि भाई P K plus P K plus one is true, is true whenever, whenever बेटा P K is true, P K is true, ठीक। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। हेंस, Hence by principle of mathematical induction PMI, principle of mathematical induction PN is true, true for all, और क्या है बेटा नेचुरल नंबर्स, ठीक है ना, एन लिख रहा हूँ फॉर ऑल नेचुरल नंबर्स, ठीक। तो कॉपी करो बेटा इसका, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं। अब देखते हैं बेटा अपना fifteenth question, so directly fifteenth question. अभी हम एक टाइप के क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है ना, एक, एक टाइप के ही यहाँ पे हम क्वेश्चन कवर कर रहे हैं। फिफ्टीन के बाद बेटा फिर मैं आ जाऊंगा फोर्थ वाले क्वेश्चन पे, ठीक। तो पहले ये क्वेश्चन हम यहाँ पे अपना देखते हैं। जैसे हम क्वेश्चन अभी तक करते आ रहे हैं बेटा वैसे ही ये क्वेश्चन है, ठीक। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस वाले क्वेश्चन में बेटा क्या करना है, इस वाले में भी ये थोड़ा लंबा जाएगा सॉल्यूशन हमारा, ठीक। सबसे पहले क्या करना है सॉल्यूशन सर, ठीक है ना। सॉल्यूशन में बेटा क्या करना है, लेट करना है, ठीक है ना। अब इसको लेट कर लो, लेट पी, जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है ना। वन की पावर टू बेटा, थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू, और यहाँ पे चलते चले जाओ, आएगा टू एन माइनस वन, ठीक। और यहाँ पे सिर्फ आपको ऐसे उतार देना है इसको, two n plus one by में थ्री, ठीक। तो फर्स्ट स्टेप हमारा यही है यहाँ पे। सबसे पहले तो बेटा लेट कर लो, उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद की बात करें तो हमारा स्टेप वन आता है, और इस स्टेप वन में हम क्या करते हैं, check, check for n is equal to one के लिए चेक कर लेते हैं, ठीक। चेक करो बेटा, क्या करोगे इस केस में आप, इस सीरीज की फर्स्ट टर्म उठा लो, ये आ गया, ठीक है जी, ये आ गया। अब यहाँ पे बेटा आप एन की जगह पे वन पुट कर दो, क्या आ गया वन, और two multiply one minus one, और यहाँ पे आ जाएगा बेटा two multiply one plus one by में क्या आ गया बेटा थ्री आ गया, ठीक। इसको बेटा अगर आप सोल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, इसको अगर मैं सोल्व करता हूँ तो क्या आएगा बेटा वन, ठीक है ना। इसको सोल्व करोगे बेटा वन ही आएगा, ठीक है जी वन आएगा। लो बेटा यहाँ पे वन करके भी दिखा देते हैं, और यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा थ्री आ जाएगा। पहले इसको ये लिख देते हैं, ये वन की पावर का ये, ठीक। यहाँ पे क्या आएगा one multiply one multiply three by में थ्री आया, ठीक। तो क्या बेटा थ्री से थ्री कट गया, तो हमारे पास क्या आ गया वन is equal to one आ गया, हाँ जी। तो वन पुट करने पर तो ये स्टेटमेंट हमारी वैलिड है, ठीक। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, हमारे पास आ गया भाई L H S equal to R H S, ठीक। Hence P N is true, hence P N is true for n is equal to one, ठीक। N is equal to one पे क्या है, ये ट्रू है। अब हम बात करते हैं अपने सेकंड स्टेप की, ठीक है ना। सेकंड स्टेप में क्या करना है सर, सेकंड स्टेप में तो एज्यूम करना है। वेरी गुड बेटा, बहुत जल्दी याद हो गया आपको। तो एज्यूम क्या करना है, assume Assume that Pn is true, Pn is true for n is equal to k, ये हमें करना है। अब क्या करो बेटा, यहाँ पे जहाँ पे n लिखा है बेटा वहाँ पे सिर्फ आप k लिख दो, क्या आ जाएगा, ठीक। इस तरीके से बेटा इसको यहाँ पे कॉपी कर दो, टू के माइनस वन, ठीक, और यहाँ पे हमारे पास आ गया k, two k minus one, two k plus one, ठीक, ठीक है जी। और यहाँ पे इस तरीके से हमारे पास आ गया। सेकंड स्टेप भी बेटा कंप्लीट। अब बात करते हैं यहाँ पे हम अपने थर्ड स्टेप की, ठीक, थर्ड स्टेप की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, स्टेप नंबर थर्ड, ठीक, step number third, step number third करेंगे हम अपने ग्रीन पेन से, ठीक, ठीक है जी। स्टेप नंबर थर्ड की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो स्टेप नंबर थर्ड में क्या करना है हमें जल्दी बताओ, स्टेप नंबर थर्ड पे हमें क्या करना है। Now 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 we will check, prove, now we will prove that Pn, Pn is true for n is equal to k plus 1, ठीक, इस पे हमें चेक करना है। अब क्या करो, जहाँ जहाँ पे बेटा n है वहाँ वहाँ पे k plus one put कर दो, ठीक। तो क्या आ गया आपके पास, स्क्वायर वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फाइव स्क्वायर, ठीक। इस तरीके से बेटा क्या हुआ, चलते चले गए। तो हमें क्या मिला जल्दी बताओ। इस तरीके से हम चलते चले गए बेटा, तो हमें यहाँ पे क्या मिला। अब मैंने आपको कहा था कि भैया जहां जहां पे n है वहां वहां पे k plus one लिखते चले जाओ, बट उससे जस्ट पहले वाली टर्म कौन सी होगी, डायरेक्टली मैं क्या कर रहा हूँ एक स्टेप कम कर रहा हूँ, कौन सी वाली होगी बेटा, जो सेकंड स्टेप है वही तो होगा। तो जस्ट उससे पहले वाली टर्म होगी हमारी, क्योंकि हम k पे तो हमने एज्यूम कर लिया और k plus one पे हम चेक कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ टू के माइनस वन, ठीक है ना, ये हमारे पास है, हाँ जी। और इसके बाद वाली बेटा, इसके बाद वाली जो टर्म है k प्लस वन, वो क्या होगी वहाँ पे आप two k plus one minus one square. अगर आप ये करते हो तो आपको क्या मिलता है, टू के टू आ जाएगा बेटा यहाँ पे। इसको आप सोल्व करोगे यहाँ पे, इसको मैं पहले यहाँ पे सोल्व कर देता हूँ, ठीक है ना, जिससे कि हमारे स्टेप बच जाए। तो आप करोगे तो आपके पास क्या आएगा, टू के प्लस वन के पावर टू, क्लियर, ठीक। तो बेटा ये सॉल्यूशन भी बहुत बड़ा जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे भी बेटा जहाँ जहाँ पे के है वहाँ के प्लस वन लिख दो, ठीक है। यहाँ पे भी टू के प्लस वन लिखोगे तो बेटा आपके पास क्या आ जाएगा, के की जगह के प्लस वन लिखोगे, टू से मल्टीप्लाई होगा। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ एक बार, ठीक है, इसी की इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है ना, टू के माइनस वन, ठीक, इस तरीके से दिया गया है, हाँ जी। अब आप यहाँ पे के की जगह बेटा के प्लस वन पुट करोगे, माइनस टू क्या आ जाएगा, टू के प्लस टू आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या बेटा माइनस वन, ठीक है ना, माइनस वन आ गया तो आपके पास क्या आ जाएगा, टू के प्लस वन आपके पास यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा, ठीक। तो ये मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ जिससे कि हमारे आगे वाले स्टेप जो हों बेटा बच जाएंगे, ठीक है ना। तो क्या आ जाएगा टू के प्लस वन, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा टू के प्लस थ्री, ठीक है ना, टू के प्लस थ्री बाद में थ्री, ठीक है। यहाँ पे करना क्या है, जहां जहां पे के है वहां पे के प्लस वन पुट करना है, तो बच्चों वाला खेल आपके लिए, ठीक। अब क्या करो, जो आपको यहाँ पे बेटा ये सीरीज दे रखी है, ठीक है, अब तो स्टेप आपको रट गए होंगे, यहाँ से लेकर बेटा यहाँ तक की सीरीज, बेटा इसकी जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, बात करें बेटा इसकी जगह पे क्या पुट कर सकता हूँ, जो हमने एज्यूम करा है कि ट्रू है, ठीक। तो यहाँ पे क्या आ गया बेटा, के टू के माइनस वन, ठीक, और यहाँ पे क्या आ जाएगा टू के प्लस वन, टू के प्लस वन। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं सर, यहाँ तक कोई भी परेशानी नहीं, ठीक है जी। ये हमने कर लिया। अब करना क्या है, के प्लस वन हमारे पास यहाँ पे आ गया और इस साइड बेटा आ गया हमारे पास टू के प्लस वन, ठीक, और यहाँ पे एज it is को कॉपी कर दो, k plus one two k plus one plus two k plus three, ठीक है बेटा, बाय में यहाँ पे आ गया थ्री, क्लियर। अब क्या करना है आपको, सोल्विंग, यहाँ पे लिखते हैं भैया सोल्विंग, क्या करें यहाँ पे हम एल एच एस साइड बेटा हम सोल्व कर लेते हैं, ठीक, ठीक है। तो अब एक काम करो, यहाँ पे L H S side solve करोगे तो क्या आएगा आपके पास, हम यहाँ पे एक स्टेप तो यहाँ पे हम कंप्लीट कर ही लेंगे, ठीक, टू के माइनस वन टू के प्लस वन, ठीक, ठीक है जी। एलसीएम ले लो बेटा, इसका क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू के प्लस वन की पावर टू, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एलसीएम तो ले लिया, इतना स्पेस भी हमने यूटिलाइज कर लिया, ठीक। अब एक काम करो बेटा, आगे इसका सॉल्यूशन यहाँ पे लेके जाओ, आगे क्या आएगा, अब आप एक काम करो, टू के प्लस वन, इसमें से अगर आप देखो टू के प्लस वन कॉमन आ रहा है, ठीक है, टू के प्लस वन कॉमन आ रहा है, ठीक है सर, टू के प्लस वन कॉमन ले लेते हैं, टू के प्लस वन बेटा क्या किया हमने यहाँ पे कॉमन ले लिया, ठीक। तो हमारे पास बेटा क्या बच जाएगा, हमारे पास बच जाएगा के, के बच जाएगा यहाँ पे, और टू के प्लस वन इसको इस तरीके से लिख देते हैं, क्या बच जाएगा बेटा यहाँ पे, यहाँ पे एक बच जाएगा हमारे पास, हमारे पास बच जाएगा के, ठीक है ना, टू के माइनस वन, और यहाँ पे बच गया हमारे पास थ्री टू के plus one, ठीक, इतना बेटा हमारे पास यहाँ पे ये बच गया। ठीक, ठीक है सर। बेटा अब इसको सोल्व करो, अब इसको सोल्व करोगे तो क्या आएगा आपके पास, अगर मैं इसको सोल्व कर लूँ तो मेरे पास बेटा आ गया यहाँ पे two k square minus k plus six k plus क्या आ गया बेटा, थ्री आ गया। हाँ जी, ये बेटा मेरे पास यहाँ पे आ गया। अब क्या करना है यहाँ पे, आगे सोल्व करो बेटा, टू के प्लस वन। अब आप देख रहे हो भाई कितने सिंपल क्वेश्चन है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ठीक, अब इसको सोल्व करें तो बेटा क्या आ गया, two k square plus five x, sorry five k three. ठीक, ठीक है जी, ये भी आ गया हमारे पास। अब मैं इसको फैक्टर करूँ क्या बेटा, तीन दूनी छः, तो मुझे इस तरीके से ब्रेक करना है इसको, तो कैसे करेंगे बेटा, तो मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा two k square plus three k plus two k plus three. ठीक, ठीक है जी, इसका हमारे यहाँ पे हमने इसको फैक्टर कर लिया इसका। अब हमारे पास क्या आएगा, टू के प्लस वन, ठीक, यहाँ से बेटा के कॉमन ले लो, के कॉमन ले लोगे तो क्या आएगा आपके पास, यहाँ पे आ जाएगा टू के प्लस थ्री आ गया। हाँ जी सर, और यहाँ पे एक काम करो आप वन कॉमन ले लो, ठीक है जी, यहाँ पे आ गया टू के प्लस, यहाँ पे हमारे पास हमने के कॉमन लिया, टू के प्लस थ्री आया, ठीक है, यहाँ पे हमने वन कॉमन लिया तो हमारे पास टू के प्लस थ्री आया, ठीक है जी, टू के प्लस थ्री हमारे पास यहाँ पे आ गया। बेटा कोई गलती तो नहीं कर रहे, ये चेक करते रहना, ठीक, ठीक है जी, कहीं छोटी सी भी गलती हुई बेटा तो क्वेश्चन पूरा गया आपका। तो क्या आ गया टू के प्लस वन, ठीक है ना, के प्लस वन, क्लियर। अब यहाँ पे क्या आ गया बेटा, टू के प्लस थ्री, ठीक, तो मेरा बेटा ये सॉल्यूशन यहाँ पे आ गया। एक बार चेक करो जो मेरा सॉल्यूशन आया, क्या बेटा क्या आ रहा था हमारे यहाँ पे, आर एच एस में के प्लस वन, ठीक है जी, के प्लस वन आ गया। उसके बाद क्या था, two k plus one, two k plus one आ गया, two k plus three, two k plus three by में थ्री, तो क्या है बेटा प्रूव हो गया L H S equal to R H S. हाँ जी सर, तो ये भी क्या था बेटा, सिंपल सा बिल्कुल क्वेश्चन था, इसमें भी कुछ खास था नहीं, ठीक, ठीक है जी। तो यहाँ पे अब क्या लिखना है, यहाँ पे बेटा अब हम क्या लिखें, यहाँ पे हम लिखेंगे एल एच एस, क्या है बेटा, L H S equal to R H S, ठीक, ठीक, यहाँ पे लिखो भाई दस P N P K plus one, ठीक, is true, is true whenever, ठीक है, whenever, whenever P K is true. भैया पी के का ट्रू होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। इसका लिखो hence, hence, hence by principle of mathematical induction, hence by principle of mathematical induction क्या हुआ बेटा, P N is true, P N is true for all natural numbers, ठीक है ना। क्लियर, क्लियर बेटा, कॉपी करो उसको बेटा, फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। इसको इस तरीके से बेटा पूरा यहाँ पे लिख लो, ठीक, कॉपी करो। अब देखते हैं बेटा अपना फोर्थ क्वेश्चन, ठीक। फोर्थ क्वेश्चन में भी करना है L H S equal to R H S हमें प्रूव करना है by using principle of mathematical induction, ठीक। तो क्या करना है स्टेप बेटा, वही सेम स्टेप है, रिपीटेड स्टेप है यहाँ पे, ठीक। तो हम यहाँ पे बेटा इसको इस तरीके से डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करना है सॉल्यूशन बेटा अब आप बताओ, सबसे पहले करना है सर, सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे लेट करना है, ठीक है बेटा, लेट कर लिया, लेट पी एन हमें यहाँ पे क्या दे रखा है। इससे पहले बेटा एक चीज़ आप समझ लो थोड़ा सा कि आपको वन इस, इसका मीनिंग क्या है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि भाई वन मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई थ्री, इस डॉट का मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई हो गया, क्लियर, ठीक है जी। तो यहाँ पे लेट कर लो, पी एन लेट किया भाई टू, इसको इस तरीके से बेटा यहाँ पे लिख दो, ठीक, ठीक है जी। तो ये एज इट इज़ हमें करना है, यहाँ पे एज इट इज़ हमें इसको कॉपी कर देना है, ठीक, ठीक है सर। तो बेटा क्या आ जाएगा, N, N plus one, N plus two, N plus three by में फोर, ठीक। तो बेटा ये था सिंपल सा, यहाँ पे हमने लेट किया। फर्स्ट स्टेप क्या था अब बताओ बेटा, फर्स्ट स्टेप, स्टेप फर्स्ट में क्या था सर, स्टेप फर्स्ट में था कि भैया वन पे चेक कर लो, check for n is equal to one, n is equal to one पे चेक कर लो कि हमारा L H S equal to R H S आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक। इसके लिए क्या करना है, इसके लिए मैंने आपको समझाया भाई पी एन हमने वन ले लिए, एन वन पे चेक करना है। तो इस सीरीज की जो फर्स्ट टर्म है बेटा वो उठा लो, वो क्या है वन टू थ्री, ठीक है। अब ये क्या है, ये एन हमने वन माना बेटा, आर एच एस में ये पुट कर दो क्योंकि L H S equal to R H S check करना है, ठीक है। वन प्लस वन और यहाँ पे वन प्लस टू और वन प्लस थ्री, ठीक, डिवाइडेड बाय फोर, ठीक, ठीक है जी। अब आप मुझे एक चीज़ बताओ, यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ इसका बेटा, यहाँ पे आ गया वन मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई थ्री, बेटा क्या आ गया सिक्स आ गया, हाँ जी सर सिक्स आ गया। और बेटा यहाँ पे क्या आ जाएगा टू मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई फोर, ठीक है, डिवाइडेड बाय फोर, बेटा फोर से फोर गया, ठीक है, क्या आ गया आपके पास, यहाँ पे लिख सकते हैं सिक्स इक्वल टू सिक्स मेरे पास यहाँ पे रिजल्ट आ गया। तो हमें पता चला कि भाई n is equal to one पे ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट हमारी वैलिड है, ठीक। तो अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हम लिखेंगे L H S equal to R H S, ठीक है, hence P N is true, true for n is equal to 1 पे क्या बेटा ट्रू है। क्लियर? ठीक है जी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे बेटा सेकंड स्टेप की। सेकंड स्टेप में मैंने आपको क्या बताया था सर? सेकंड स्टेप में आपने बताया था कि हमें सिर्फ एज्यूम करना है, assume, assume that P N is true, P N is true for n is equal to k पे एज्यूम करना है, ठीक। अब ये k क्या है? कोई भी नेचुरल नंबर, कोई भी नेचुरल नंबर हमने समझा था। k में क्या लिख सकता हूं बेटा कि k क्या है? k बेटा कोई भी नेचुरल नंबर है, ठीक है ना। तो जहां जहां पे बेटा n था वहां वहां पे क्या करो, k लिखते चले जाओ, ठीक। p k आ गया हमारे पास 1, इस तरीके से लिख दो उसको बेटा 2 3 4, ये क्या बेटा मल्टीप्लाई है, ठीक। जहां जहां पे आपको n दिख रहा है अब वहां वहां पे क्या करो आप k लिख दो, ठीक है जी। k plus one, k plus two, ठीक, यहाँ आगे अब बेटा यहाँ रख दो k, k plus one, k plus two और k plus three, clear? ठीक है सर, यहाँ तक तो ऐसा कुछ था ही नहीं कि जो समझ में ना आए। तो हमने मान लिया कि भाई ये k पे क्या है, ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या है k पर, k क्या कोई नेचुरल नंबर है, वहां तक क्या बेटा ये उस नंबर तो एकदम वैलिड है। अब क्या है, क्या ये इसकी जो नेक्स्ट आने वाली टर्म है उस पर वैलिड है कि नहीं है, ये हमें चेक करना है। और ये क्या करना था बेटा, ये थर्ड स्टेप में हमें चेक करना था, ठीक है, थर्ड स्टेप में। अब थर्ड स्टेप बेटा थोड़ा लंबा जाएगा तो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक, ठीक है जी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे स्टेप थर्ड की, स्टेप थर्ड। अब स्टेप थर्ड में क्या था, now, now we will check, now we will prove, now we will prove, now we will prove that Pn, क्या बेटा, Pn is true, Pn is true for n is equal to k plus 1, ठीक। अब एक बार बेटा इस पे चेक कर लो, ठीक, चेक कर लेते हैं, जहां जहां पे n लिखा हुआ है वहां वहां पे क्या करो बेटा k plus 1 लिख दो, ठीक। यहां से स्टार्ट करते हैं, p k plus 1, ठीक। अरे ये कैसे हट गया यहां से, 1 2 3, ठीक है जी, 1 2 3। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अपना, अब करना क्या है, 1 2, ठीक, इस तरीके से था हमारे पास। फिर क्या था बेटा हमारे पास, फिर था हमारे पास यहाँ पे 2 3 4, ठीक, डॉट डॉट डॉट, ठीक। उसके बाद हम कहाँ पहुंच गए बेटा, हम पहुंच गए यहाँ पे। अब n की जगह पे क्या करना है आपको, n की जगह पे क्या करना है, k प्लस वन पुट करना है, ठीक। यहाँ पे बेटा पहले मैं यहाँ पे इतना सा स्पेस छोड़ रहा हूँ, ठीक, क्यों, क्योंकि मैंने आपको एक चीज बताई थी, हमें यहाँ पे क्या करना है, k प्लस वन पे चेक कर रहे हैं, इससे पहले वाली टर्म कौन सी होगी, इससे पहले वाली टर्म होगी k, ठीक है ना। हम साथ साथ लिख भी लेते हैं, इससे हमारा एक स्टेप कम हो जाता है बेटा, बोर्ड पे इतनी जगह नहीं बचती, ठीक। तो क्या करना है, k प्लस वन से पहले वाला स्टेप क्या था सर, k है, k plus one, k plus one है, जस्ट इससे पहले वाले की बात करूं तो k है, हाँ जी सर k है, ठीक। और k क्या है, k क्या है बेटा, n is equal to k, यहाँ पे k क्या है, अगर हम देखें तो ये k के लिए तो था, ये k के लिए ही तो थी सेकंड स्टेप। हाँ जी सर, बार बार क्यों बता रहे हो, ताकि आपके माइंड में बैठ जाए। तो मैं क्या ये वाली टर्म यहाँ पे लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख सकता हूँ k, k plus one, k plus two, ठीक है ना। लेकिन हमें ये टर्म कहाँ तक चेक करनी है, k प्लस वन तक, तो इसकी नेक्स्ट टर्म भी हमें लिखनी पड़ेगी। क्या आएगी बेटा, k प्लस वन, ठीक, आ गया k प्लस टू और k प्लस थ्री, ठीक है बेटा, यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर, यहाँ तक एकदम क्लियर। अब करना क्या, अब यहाँ पे बेटा k प्लस वन पुट कर दो, क्या आ जाएगा, k प्लस वन, ठीक, k प्लस टू, k प्लस थ्री, आ गया बेटा k प्लस फोर, ठीक, ठीक है जी, k प्लस फोर हमारे यहाँ पे आ गया। अब क्या किया, ये वाली टर्म बेटा क्या थी, k plus one, k plus two, k plus three, ये थी हमारी k प्लस वन, इससे जस्ट पहले वाली टर्म हमारी यहाँ पे ये आ गई। क्लियर, कोई डाउट नहीं सर, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं। अब हमें क्या करना है, वही बेटा वही चीज करो। यहाँ पे क्या, अगर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक की सीरीज देखो तो ये कौन सी सीरीज है, ये हमारी ऊपर वाली ही सीरीज यहाँ पे आ रही है। ये हमने एज्यूम करी L H S equal to R H S, तो बेटा जो ये सीरीज है इसकी जगह पे मैं ये रख सकता हूँ, हाँ सर बिल्कुल रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ, क्या आ रहा है बेटा, यहाँ पे आ रहा है, एक काम करते हैं इसको दूसरे पेन से लिखते हैं, नहीं तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है। के क्या है बेटा, के प्लस वन, ठीक, के प्लस टू आ गया बेटा, k plus three, k plus three by में फोर, ठीक, ये लिख सकते हैं, हाँ जी सर लिख सकते हैं। आ जाओ बेटा यहाँ पे आ जाओ, p k plus one, clear. अब भी यहाँ पे आ जाओ, यहाँ आगे हम k plus one, k plus two और k प्लस थ्री, ठीक, और ये बेटा एज इट इज कॉपी कर दो, k plus one, k plus two, k plus three, हाँ sorry, k plus three, k plus three और आ गया यहाँ पे बेटा के प्लस फोर, ठीक, ठीक है जी। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे एल एच एस सोल्व करना है, ठीक। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सॉल्विंग एल एच एस, ठीक, सॉल्विंग एल एच एस। हम बेटा यहाँ पे कर रहे हैं एल एच एस सोल्व कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, सबसे पहले एक काम करो, एक एलसीएम ले लो, ठीक है सर, इनका हम एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम लेके बेटा आपके पास क्या आ जाए, k plus one, k plus two, k plus three, ठीक। एलसीएम ले लिया बेटा, यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या आ जाएगा के प्लस वन, ठीक है बेटा, के प्लस टू और के प्लस थ्री हमारे पास यहाँ पे आ गया, ठीक। डिवाइडेड बाय बेटा क्या आया यहाँ पे हमारे पास फोर आ गया, ठीक, ठीक है सर, यहाँ तक समझ में आ गया। अब क्या करना है बेटा, अब देखो, अब आपको क्या करना होता है, बेसिकली हमें यही देखना होता है क्या ये इस स्टेप के आने के बाद कुछ कॉमन आ रहा है, कुछ कॉमन आ रहा है, आपने यही देखना है। अब यहाँ पे देखो k plus one, k plus two, k plus three, k plus one, k plus two, k plus three, बेटा ये पूरा का पूरा क्या होगा, कॉमन आ जाएगा। जब बेटा पूरा का पूरा कॉमन ले लोगे, के प्लस वन, ठीक, के प्लस टू और के प्लस थ्री, अगर आप जब कॉमन ले लोगे तो आपके पास क्या बचेगा, के बचेगा, ठीक है जी, के बचेगा और यहाँ पे फोर बचेगा, के प्लस फोर, तो डिवाइडेड बाय फोर, ठीक, क्लियर। हाँ जी सर, यहाँ तक क्लियर। हमें चाहिए क्या था बेटा, यहाँ पे चेक करो, k plus one, k plus two, k plus three, k plus four by में फोर, क्या हमारा आ गया? हाँ जी सर आ गया। तो बेटा बस यहाँ पे आ गया हमारा, हम लिख सकते हैं अब कि हमारे पास आ गया बेटा एल एच एस, ठीक, इक्वल टू आर एच एस। ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, दस पी के प्लस वन, क्या बेटा p k plus one is true, is true whenever, whenever p k, p k is true, ठीक, whenever p k is true, क्योंकि पी के तक हम जो के लेवल तक है, के तक है, के तक तो बेटा हम चेक कर चुके हैं कि भैया वैलिड है, ठीक है ना। तो ये कंडीशन जरूरी है कि के तक, जब जब के तक ट्रू है तो बेटा हमारा के प्लस वन भी क्या है यहाँ पे ट्रू है, ठीक। तो हमने क्या लिखा, hence, hence by principle of mathematical induction, तो क्या हो गया बेटा, P n is true for, true for क्या बेटा, for all natural number, for all natural, for all natural numbers, ठीक। तो जब तीन स्टेप तक हमने प्रूव कर दिया, ठीक है, तीनों स्टेप में हमारी conditions L H S equal to R H S satisfy हुई, इसका मतलब ये मैथमेटिकल जो सीरीज है हमारी इंफिनिटी तक वैलिड है, ठीक है बेटा। कॉपी करो इसको, फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।